Janmashtami 2022 कब है? 18 या 19 अगस्त। व्रत किस दिन रखें? निशिता काल पूजा मुहूर्त, अष्टमी तिथि, रोहिणी नक्षत्र कब तक? व्रत खोलने का शुभ समय। दोस्तों, सावन मास के समापन के साथ ही भादव मास की शुरुआत हो चुकी है। भाद्रपद मास साल 2022 में 13 अगस्त से शुरू हो चुका है और भाद्रपद मास भगवान श्री कृष्ण जी का सबसे प्रिय मास बताया गया है। इसी मास में भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म हुआ था और बड़ी ही धूमधाम के साथ भाद्रपद मास की अष्टमी तिथि को हम सभी कृष्ण जन्मोत्सव का त्यौहार हर साल मनाते हैं। तो साल 2022 में श्री कृष्ण जन्माष्टमी हम किस दिन मना रहे हैं? क्या इस बार रोहिणी नक्षत्र में कान्हा का जन्म होगा? तिथि कब प्रारंभ होगी और कब समाप्त होगी? दोस्तों, इस बार भी साल 2022 की जैसे कि रक्षाबंधन के त्यौहार के दिन को लेकर काफ़ी संशय रहा, उसी प्रकार श्री कृष्ण जन्माष्टमी के व्रत त्यौहार को लेकर भी दो दिवसों में काफ़ी संशय है कि व्रत किस दिन यानी करना चाहिए और व्रत का पारण और कब और कैसे करना चाहिए। जब तिथि दो दिन है तब तो ये सभी जानकारियाँ, तिथि कब बीत रही है, कब समाप्त होगी, व्रत किस दिन करना है, किस समय व्रत को हमें खोलना है। और दोस्तों, जो पूजन का शुभ मुहूर्त, निष्ठा काल की पूजा का जो शुभ मुहूर्त होता है वो श्री कृष्ण जन्माष्टमी में बहुत ही विशेष महत्व रखता है। तो वह शुभ समय हमें कब मिल रहा है, इस बार की श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर क्या वो शुभ संयोग बन रहे हैं, ऐसी सभी जानकारियाँ इस वीडियो में आपको प्राप्त होने जा रही है। तो संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, जैसे मैंने बताया कि भाद्रपद मास की शुरुआत हो चुकी है और अब ये तैयारियां शुरू हो रही है कान्हा के जन्मोत्सव की। पूरे देश में, हमारे देश में कान्हा का जन्मोत्सव श्री कृष्ण जन्माष्टमी बड़े ही हर्ष उल्लास के साथ मनाया जाता है। इस दिन खास तौर पर बड़ी धूम होती है मथुरा और वृंदावन में, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि कान्हा का बचपन मथुरा में और वृंदावन में ही बीता। मथुरा में उनका जन्म हुआ, तो विशेषकर कान्हा के जन्मोत्सव पर श्री कृष्ण के मंदिरों को सजा दिया जाता है। हर घरों को विशेष तैयारियां शुरू होती है। जो भी लोग लड्डू गोपाल के कृष्ण की पूजा आराधना करते हैं, सेवा करते हैं, वो बड़े धूमधाम से इस दिन तैयारियां शुरू कर देते हैं। जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा पाठ करने से और इनका व्रत रखने से और दान करने से विशेष फलों की प्राप्ति होती है। जीवन में यश, मान, सम्मान सब कुछ प्राप्त होता है। कोई भी मनोकामना अधूरी नहीं रहती है। इस बार का जो संशय बना हुआ है कि 18 को मनाए या 19 को मनाए, तो हम वो भी दूर कर देंगे कि आपको किस दिन यानी कि व्रत किस दिन रखना है, निष्ठा काल का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, तो ये सारी जानकारी हम आपको बताएंगे। दोस्तों, जन्माष्टमी यानी कि बहुत ही बहुत बड़ा त्यौहार माना जाता है हिंदू धर्म में, क्योंकि जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण जी ने आठवां अवतार लिया था। जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण ने कंस का वध किया था, पापी अत्याचारी का वध करके इस पृथ्वी से अधर्म का नाश और धर्म की स्थापना की थी। अष्टमी तिथि के दिन रोहिणी नक्षत्र होना सबसे श्रेष्ठकर माना जाता है। जिस दिन अष्टमी तिथि हो भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की, उसी दिन रोहिणी नक्षत्र भी होना चाहिए, क्योंकि इस बार जो कन्फ्यूजन है वो भी हम आपको दूर करेंगे। सनातनी में जो सनातनी पंचांग होते हैं हमने उसे पूरी तरह से अपना लिया है, लेकिन इस पंचांग में भी कुछ मतभेद है, कुछ भेदभाव बना रहता है। खासतौर पर यह कि अष्टमी कब है। भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म अष्टमी तिथि, रोहिणी नक्षत्र और अर्धरात्रि में होता है। जब ये तीनों शर्तें पूरी होती है तभी भगवान श्री कृष्ण जी के अवतार का जन्म माना जाता है। इस वर्ष यानी कि 2022 में जन्माष्टमी 18 और 19 अगस्त दोनों दिन मनाई जाएगी, लेकिन इसमें स्मार्त और वैष्णव भक्त अपने हिसाब से मनाएंगे। स्मार्त संप्रदाय वाले भगवान श्री कृष्ण जी के भक्त अष्टमी और रोहिणी नक्षत्र के साथ निश्चित काल को प्राथमिकता देते हैं, यानी कि मध्य रात्रि के समय अष्टमी तिथि और रोहिणी नक्षत्र होना चाहिए। स्मार्त संप्रदाय को मनाने वाले अधिक जटिल नियमों को मानते हैं और अष्टमी तिथि के साथ निश्चित काल का भी अधिक महत्व देते हैं। इसी कारण उनकी जन्माष्टमी अष्टमी की तिथि में ही माना जाता है। वहीं वैष्णव संप्रदाय के भक्तजन सूर्य उदय के समय अष्टमी तिथि होगी, लेकिन दिन में आगे अष्टमी तिथि समाप्त हो चुकी होगी, दिन अष्टमी हो गई होगी मानी जाएगी। रात्रि में कृष्ण जन्मोत्सव मनाने के दौरान उन्हें अष्टमी के बाद मध्यरात्रि बीत जाने के बाद रोहिणी नक्षत्र मिलेगा। तो स्मार्त संप्रदाय वाले 18 अगस्त को तथा वैष्णव संप्रदाय वाले 19 अगस्त को जन्माष्टमी मनाएंगे। इस हिसाब से 19 अगस्त को अष्टमी बेहद खास रहेगी। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कमेंट में लिखिएगा जय श्री कृष्ण। और जो लोग भगवान श्री कृष्ण जी को मानते हैं, उनकी पूजा पाठ करते हैं, तो निश्चित तौर पर इस वीडियो को वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर अवश्य करेंगे। हर जगह शेयर करें ताकि सभी को जानकारी समय पर मिल जाए। दोस्तों, आइए जानते हैं शुभ मुहूर्त के बारे में। तो अष्टमी तिथि पहले ही दिन आधी रात को विद्यमान होती है। जन्माष्टमी के व्रत के दिन पहले दिन आप करें। देखिए, अष्टमी केवल इस दिन आधी रात को जो व्याप्त रहती है उसी दिन पूजा पाठ करनी चाहिए, क्योंकि आपको निष्ठा काल में पूजा पाठ करनी है भगवान श्री कृष्ण जी की। वैसे आप रात्र में पूजा पाठ करेंगे तो रात्र 12 बजे उनका जन्मोत्सव मनाएंगे। जन्माष्टमी पूजन विधि के बारे में भी जान लेते हैं। जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण जी के बाल स्वरूप की पूजा की जाती है। जन्माष्टमी का व्रत अष्टमी तिथि की शुरुआत यानी कि शुरू होकर नवमी के दिन व्रत का पालन किया जाता है। व्रती को एक दिन पूर्व सप्तमी को सात्विक भोजन करना ग्रहण करना चाहिए। अगले दिन अष्टमी तिथि को प्रातः स्नान करने के बाद निवृत्त होकर सभी देवी देवताओं को प्रणाम कर और संकल्प ले व्रत का प्रारंभ करना चाहिए। सबसे पहले पूजन स्थल पर बाल गोपाल श्री प्रतिमा को स्थापित करें, उनका श्रृंगार करें और उन्हें यानी कि पीले वस्त्र आभूषण पहनाएं। देवकी जी के लिए प्रसूति गृह बनाएं और वहाँ पर क्या करें, शुभ कलश की स्थापना करें, लड्डू गोपाल को माखन मिश्री का भोग लगाएं, अंत में उन्हें झूला झुलाएं और विधिवत पूजा संपन्न करें। पारण का मुहूर्त भी व्रत का पारण कर पूजा संपन्न करनी चाहिए। पारण यानी कि जब अष्टमी समाप्त हो, बहुत से लोग तो रात्रि बारह बजे की बात कर लेते हैं, जब जन्मोत्सव मनाते हैं तब भी कर लेते हैं, लेकिन आप सुबह करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। सूर्य उदय होने के बाद ही आपको पारण करना है। कुछ नियम भी होते हैं शास्त्रों में, प्रत्येक व्रत की तरह जन्माष्टमी के व्रत में भी नियम बताए गए हैं, इस व्रत का पालन जरूर करना चाहिए। जैसे कि इस दिन फलाहार करने की मान्यता है। जन्माष्टमी व्रत का पारण आप नवमी के दिन सूर्य उदय के बाद ही करें और जन्माष्टमी व्रत रखने से वाले जातक सप्तमी तिथि को ही सात्विक भोजन ग्रहण करें। इस दिन गायों की पूजा पाठ करें, तामसिक भोजन बिल्कुल भी ना करें और कोशिश करें कि आप अगले दिन जब सूर्य उदय के समय आप जब व्रत खोलेंगे तो आप खोलने के बाद आप ज़रूर यानी कि दान दक्षिणा करें, गाय को भी कुछ खिलाएं और गरीब निर्धन को दान करें। तो किन चीज़ों को दान कर सकते हैं? देखिए, किसी भी व्रत को खोलने के बाद आप जैसे कि स्वर्ण है, आभूषण है, अनाज है, वस्त्र है, मुद्रा है, जो आपके बन, बने आपसे फल है, तो जो भी आपको बने वो आप कर सकते हैं। जन्माष्टमी के दिन आप पीले रंग के वस्त्र अगर दान दान करें, पीले फल दान करें, पीले अनाज दान करें तो धन धान से भरा रहता है आपका घर, उसका विशेष लाभ होता है। अब चूँकि देखिए अष्टमी तिथि, अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी 18 अगस्त को रात्रि नौ बजकर बीस मिनट से शुरू होगी अष्टमी तिथि और 19 अगस्त को ये समाप्त हो जाएगी रात्रि दस बजकर उनसठ मिनट से। इसलिए आप 19 अगस्त को मना सकते हैं पूर्ण श्रद्धा से। बहुत से लोग 18 अगस्त को भी मनाएंगे। निष्ठा काल यानी मध्य रात्रि में आपको पूजा करना है और पूजा का जो शुभ मुहूर्त होगा रात्रि बारह बजकर एक मिनट से लेकर रात्रि बारह बजकर चौवालीस मिनट के अंदर आप यानी कि पूजा पाठ कर सकते हैं। हालांकि आप मध्य रात में आप पूजा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रोहिणी नक्षत्र कब से कब तक रहेगा? रोहिणी नक्षत्र आपको 19 अगस्त को ही मिलेगा। रोहिणी नक्षत्र यानी कि 19 अगस्त को लगा रहेगा, मध्य रात्रि में रहेगा, इसलिए आप मध्य रात्रि में कर सकते हैं पूजा। तो दोस्तों इस तरह से आपको जन्माष्टमी का पर्व यानी कि जो 2022 का है ये कब मनाना है, 18 को या 19 को है, व्रत किस दिन रखें, निष्ठा काल का पूजा मुहूर्त, अष्टमी तिथि, संपूर्ण जानकारी आज हमने आपको इस वीडियो में दी और व्रत व्रत खोलने का, पारण खोलने का शुभ समय भी बताया। इसलिए दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर आप एक लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों को बीच शेयर अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट में ज़रूर लिखेगा जय श्री कृष्ण।